हेलो एवरीवन, खमागनी, नमस्ते, welcome to food and fun by Poonam. आज हम बनाएंगे बिना चीनी और बिना FOOD कलर के बहुत ही ज़्यादा यम्मी, टेस्टी और हेल्दी gud ke meethe chawal। इन्हें आप कोई भी फेस्टिवल पे बनाएं या जब भी मीठा खाने का मन हो बनाएं, ये झटपट से बनके तैयार हो जाते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। meethechawal बनाने के लिए एक cup चावल लेंगे। चावल को तीन चार पानी से धो के स्टार्च निकाल लेना है। फिर इन्हें पानी में भिगो के पंद्रह बीस मिनट के लिए रख देंगे। और एक cup चावल के लिए मैंने यहाँ पे आधा cup देसी घी लिया है और आधा cup ही देसी गुड़ लिया है। देसी गुड़ हमारी हेल्थ के लिए बहुत फ़ायदेमंद रहता है। आधा cup dry fruits लेंगे। Dry fruits में मैंने काजू, बादाम और किशमिश लिए हैं और सूखे नारियल के दस पंद्रह स्लाइस इस तरह से पतले पतले कट करके ले लेंगे। एक टेबलस्पून सौंफ लिया है और खड़े मसाले में मैंने एक बड़ी इलायची, तीन हरी इलायची, दो लौंग, एक दालचीनी स्टिक लिया है। अब गैस पे एक cup पानी चढ़ा देंगे और अच्छे से बॉईल आते ही फ्लेम को ऑफ कर देंगे। अब ये गुड़ इसमें डाल के मिक्स कर देंगे। हमें गुड़ को पकाना नहीं है, गर्म पानी में डाल के मिक्स करके रख देना है, जिससे गुड़ थोड़ी देर में मेल्ट हो जाएगा। अब गैस पे मीडियम फ्लेम पे कुकर रखेंगे और एक टेबलस्पून घी बचाएंगे और बाकी का सारा घी इसमें डाल लेंगे। और घी जैसे ही गर्म हो जाए फ्लेम को बिल्कुल लो कर लीजिएगा। घी जैसे ही गर्म हो जाए अब हम ये खड़े मसाले डाल देंगे। इस स्टेज पे हमें फ्लेम को बिल्कुल लो कर लेना है। और जैसे ही खड़े मसाले चटकने लगे अब हम ये सौंफ डाल देंगे और सौंफ को भी हल्का सा फ्राई कर लेंगे। फ्लेम को बिल्कुल लो रखिएगा क्योंकि सौंफ और Dry fruits बहुत जल्दी जल जाते हैं, तो इस स्टेज पे ध्यान रखिएगा, गैस की फ्लेम बिल्कुल लो रखनी है। और जैसे ही ये सौंफ चटकने लगे अब हम ये Dry fruits डाल देंगे और ये नारियल के पीस भी डाल देंगे और इन्हें आधी मिनट के लिए हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। ड्राई फ्रूट और नारियल को हमें हल्का सा ब्राउन होने तक ही रोस्ट करना है, ज़्यादा डार्क नहीं करना है। और सबसे लास्ट में किशमिश डालिएगा, किशमिश बहुत जल्दी जल जाती है तो सबसे लास्ट में डालिएगा। जैसे ही Dry fruits हल्के से ब्राउन हो जाए अब चावल का पानी हटा के अब ये भीगे हुए चावल डाल देंगे और इन्हें भी हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। चावल घी में भुनेंगे तो इनका टेस्ट बढ़ जाएगा, तो एक दो मिनट के लिए हल्के हाथ से चलाते हुए चावल को भूनिएगा क्योंकि ये भीगे हुए चावल हैं तो इन्हें तेज़ तेज़ नहीं चलाना है, हल्के हाथ से चलाना है। तो meethechawal ना थोड़े कलरफुल अच्छे लगते हैं। इन्हें कलरफुल बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाला है। आप चाहें तो FOOD कलर भी डाल सकते हैं। चावल घी छोड़ने लगे हैं तो चावल को ज़्यादा नहीं भूनना है, एक दो मिनट के लिए हल्का सा भूनना है। और जैसे ही चावल भून जाए अब गुड़ वाले घोल को छलनी से छानते हुए डाल लेंगे, जिससे गुड़ में अगर कोई कचरा हो तो वो निकल आए। अब इसी स्टेज पे हमें पानी भी ऐड कर लेना है। तो meethechawal में पानी थोड़ा एक्स्ट्रा चाहिए होता है। हम एक cup चावल के लिए कम से कम ढाई cup पानी ज़रूर डालना है और गुड़ डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे। और फ्रेंड्स, अगर आपको गुड़ ना पसंद हो तो गुड़ की जगह आप चीनी भी डाल सकते हैं।
अब पानी और गुड़ मिक्स करके एक बार ऊपर से एक बार कुकर को ऐसे ही ढक्कन लगा के एक उबाल आने देंगे और जैसे ही इसमें उबाल आ जाए, अब हमने जो ये एक टेबलस्पून घी बचाया था ये भी डाल लेंगे। तो जब भी चावल या पुलाव बनाएं तो लास्ट में एक चम्मच घी ज़रूर डालिएगा। लास्ट में एक चम्मच घी डालने से चावल का टेस्ट बढ़ जाएगा और ये खिले खिले बनेंगे। अब घी को मिक्स करके कुकर को ढक्कन लगा देंगे और मीडियम फ्लेम पे इसे एक सीटी आने तक पकने देना है। जैसे ही एक सीटी अच्छे से आ जाए, अब फ्लेम को ऑफ कर देंगे और चावल को ठंडा होने के लिए रख देंगे। 10-15 मिनट बाद जब कुकर अच्छे से ठंडा हो जाए तो गर्मा गर्म चावल को सर्व कीजिएगा। जब भी कोई फेस्टिवल हो या मीठा खाने का मन हो या गेस्ट आए हों, ये झटपट वाले meethechawal बना के तैयार कीजिएगा। और रेसिपी पसंद आए तो फ्रेंड्स और फैमिली में भी शेयर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.